Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 3 और 4 अक्टूबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, आज हम दो दिन का current affairs कवर करेंगे। daily current affairs के साथ साथ हम रेगुलर आपको Static GK के क्वेश्चंस भी कवर कराते हैं और साथ ही में हम लास्ट दिन के जो हम क्वेश्चंस कवर करते हैं उनको रिवाइज भी करते हैं। तो ओवरऑल बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और Pdf आप लोगों को मिल जाएगा हमारे Telegram group से logicpathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं मोटिवेशन कोट से। ज़िंदगी में आपकी कामयाबी इस बात पर निर्भर करती है कि आप कामयाबी के लिए कितने भूखे हो, क्योंकि एक शेर जब भूखा होता है तो दुगनी रफ्तार से भागता है। तो अगर आपके अंदर भी इसी तरह से एक ये जुनून होगा, कामयाबी की एक भूख होगी, तभी आप भी अपनी रफ्तार को दुगनी करेंगे और आप अपनी लाइफ में कामयाबी को ज़रूर हासिल करेंगे। तो हमेशा मेहनत करें, उस भूख को बरकरार रखें जिससे आप अपने जो कामयाबी का रास्ता है उसे आराम से तय कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक इंपॉर्टेंट डे से। तो इंपॉर्टेंट डे है आज का वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे। तो वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे कब मनाते हैं? 4 अक्टूबर को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन का उद्देश्य है देखिए कि, अ, दुनिया भर में एनिमल्स के वेलफेयर, अ, जो वेलफेयर स्टैंडर्ड है उसमें सुधार के बारे में जागरूकता लाना, कि जो उनके मानक दिए गए हैं, जो कल्याण मानक हैं, उनमें सुधार के बारे में जागरूकता बढ़ाना इसका उद्देश्य है। सबसे पहली बार ये ऑब्जर्व हुआ था देखिए 24 मार्च 1925 को, और इसे नेचर वॉच फाउंडेशन ने ऑर्गेनाइज़ किया था। लेकिन उसके बाद ये अब कब सेलिब्रेट किया जाता है? 4 अक्टूबर को। थीम इसकी इस बार क्या रही है? ग्रेट और स्मॉल, लव देम ऑल। तो वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखें ज़रूर। पहला क्वेश्चन देखिए, India and which country have recently sign a social security agreement. Bharat और किस देश ने हाल ही में सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी इंडिया और अर्जेंटीना ने जो है सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट पर साइन किया है। ये जो एग्रीमेंट साइन किया है, ये जो इन-, इंडिया के एम्बेसडर जो अर्जेंटीना में है दिनेश भाटिया, और अर्जेंटीना के जो मिनिस्टर हैं फॉरेन अफेयर्स के सेंटियागो कैफ्रियो, तो इन्होंने जो है इस एग्रीमेंट को साइन किया। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि इंडिया की तरफ से एग्रीमेंट किसके द्वारा साइन किया गया? दिनेश भाटिया के द्वारा। The agreement would protect the right of professionals and workers against loss of benefits और contributions made towards social security in both countries. अब इससे क्या फ़ायदा होगा? देखो, ये जो समझौता है ना, दोनों देशों में सामाजिक सुरक्षा के लिए किए गए लाभ या जो भी योगदान किया गया है, उस योगदान के नुकसान के खिलाफ जो प्रोफेशनल हैं, जो वर्कर हैं, उनके अधिकारों की ये रक्षा करेगा ये एग्रीमेंट, जिसे कहा गया है सोशल सिक्योरिटी एग्रीमेंट।
बात करें कुछ रिसेंट एमओयू और एग्रीमेंट की जो अभी इंडिया के साथ में साइन हुए अदर कंट्रीज़ की, तो इंडिया और अर्मेनिया ने जो है अभी एक एमओयू साइन किया था in the field of sharing successful digital solution. India और अर्जेंटीना ने जो है यंग रिसर्चर्स में बायलेटरल एक्सचेंज के लिए भी एमओयू साइन किया। इंडिया और सऊदी अरेबिया ने जो है एक एग्रीमेंट साइन किया था एनर्जी सेक्टर में सहयोग के लिए को लेकर। और इंडिया और न्यूजीलैंड ने फ्रेंड्स एक एमओयू साइन किया था to boost cooperation in civil aviation. Civil aviation में जो सहयोग है उसको बूस्ट करने के लिए इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में एमओयू साइन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The fourth edition of Indo Latin America cultural festival organized by the Indian Council for Cultural Relations began in which city? तो आईसीसीआर के द्वारा जो आयोजित इंडो लैटिन अमेरिका सांस्कृतिक महोत्सव है, इसका चौथा संस्करण किस शहर में शुरू हुआ है? तो ये भी याद रखेंगे इसका कौन सा एडिशन है, फोर्थ, और ये कौन से शहर में शुरू हुआ है, न्यू दिल्ली में। तीन कंट्रीज़ के टोटल 34 आर्टिस्ट ने जो है इस दो दिन के फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया। कौन कौन सी countries? Colombia, Ecuador and Chile. ये जो सेलिब्रेशन है कल्चर एंड आर्ट का, it is a mission to spotlight the incredible cultural heritage of Latin America. तो ये जो संस्कृति और कला का जो ये उत्सव है, ये लैटिन अमेरिका की जो देखिए सांस्कृतिक विरासत है उसको स्पॉटलाइट यानी उसको उजागर करने के मिशन का है, यानी उसको एक तरीके से हाईलाइट करना इसका मेन, इस फेस्टिवल का मेन उद्देश्य है जिसको लेके ये ऑर्गेनाइज किया जाता है। Next question, India will host the which edition of the Pacific Asia Travel Association Travel Mart at Pragati Maidan in Delhi from fourth to six October. तो भारत जो है 4 से 6 अक्टूबर तक दिल्ली के प्रगति मैदान में Pacific Asia Travel Association Travel Mart के किस संस्करण की मेजबानी करेगा? कौन सा एडिशन? तो यहाँ एडिशन पूछा गया है, तो एडिशन याद रखेंगे 46 एडिशन। तो इंडिया जो है इसके 46 एडिशन की मेज़बानी करेगा और ये कहाँ पे कंडक्ट कराया जा रहा है ये भी याद रखेंगे दिल्ली में। ये जो दिल्ली में इवेंट हो रहा है इसमें देखिए दुनिया भर के प्रोफेशनल्स हो गए, बिजनेस स्टेक होल्डर्स हैं, वो सभी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, उनको ये एक साथ लेके आएगा। और इसमें क्या होगा, नेटवर्किंग, लर्निंग, कोलैबोरेशन, ये सारी चीज़ों को के लिए ये एक कैसा है, यूनिक प्लेटफॉर्म है। तो इवेंट हो कहाँ रहा है, दिल्ली में, होस्ट कर रहा है इंडिया, और एडिशन कौन सा है, फोर्टी सिक्स्थ एडिशन। तो ये दो तीन तरह से फ्रेंड्स यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं।
Next question, which state or UT's government has introduced a 15 point winter action plan to tackle air pollution in the upcoming winter season? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने आगामी सर्दियों के मौसम में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए 15 सूत्रीय शीतकालीन कार्य योजना शुरू की है? तो फ्रेंड्स, ये कार्य योजना जो है इसे शुरू किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। इसका उद्देश्य यही है कि ये जो प्लान देखिए लॉन्च किया गया है, इसका मेन पर्पस है कि पॉल्यूशन को टैकल करना और दिल्ली में जो एयर क्वालिटी है उसे इम्प्रूव करना। तो इसी पर्पस से जो है विंटर एक्शन प्लान का जो 15 पॉइंट्स है उनको जो है एक तरीके से अनवील किया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। तो दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, उन्होंने जो है इन इस 15 पॉइंट्स को इंट्रोड्यूस किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a new Director General of Border Road Organisation? सीमा सड़क संगठन के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? The right answer is Raghu Srinivasan. इसको इम्पोर्टेंट मार्क करेगा। तो लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन जो है अब बीआरओ के डायरेक्टर जनरल जो है ये अपॉइंट हुए हैं। ये बीआरओ के ट्वेंटी एट्थ डायरेक्टर जनरल बने हैं। ये पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट है। बीआरओ की बात करते हैं। देखिए बीआरओ क्या काम करता है, इसका उद्देश्य होता है कि जो इंडिया के बॉर्डर्स हैं सिक्योर करना उनको, secure India's border by developing infrastructure in remote areas. तो जो हमारे उत्तर और पूर्वोत्तर राज्यों के दूर दराज वाले इलाके हैं वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास करके जो इंडिया के बॉर्डर हैं उनको सिक्योर करना, उनको सुरक्षित करना। तो इसी उद्देश्य के साथ सेवेंथ मई 1960 को बीआरओ की स्थापना की गई थी। तो अब इसके डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवासन। कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो देखिए अभी advertising standards council of India के चेयरमैन बने चेयरमैन बनी हैं सौगुप्ता गुप्ता। इसके अलावा advertising standard council of India के वाइस चेयरमैन की बात करें तो कौन अपॉइंट हुए हैं? Parth Sinha. Media research users council India के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं शैलेश गुप्ता और इसके वाइस चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं Shashank Srivastava. Next question, Nitin Gupta has been reappointed as chairman of which of the following? तो नितिन गुप्ता को निम्नलिखित में से किसके अध्यक्ष के रूप में पुनः नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स ये भी हाल ही में सीबीडीटी के जो हैं, सीबीडीटी का फुल फॉर्म भी याद रख लीजिएगा, central board of direct taxes. तो सीबीडीटी के जो हैं ये चेयरमैन पद पर रीअपॉइंट हुए, इन्हें पुनः अपॉइंट किया गया है। इनका नाम भी पूछ सकते हैं, तो याद रखिएगा नितिन गुप्ता।
नितिन गुप्ता 1986 बैच के आईआरएस ऑफिसर हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के, और जून लास्ट ईयर जून में जो है ये सीबीडीटी के हेड अपॉइंट हुए थे। Next question, K N Madhusoodanan has been appointed part time chairman of which bank? तो के एन मधुसूदनन को किस बैंक का अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो जब तक अभी देखिए इनके, अ, कर, चेयरमैन कोई न्यू अपॉइंट नहीं होते तो पार्ट टाइम चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है? के एन मधुसूदनन को। अब बात करें किस बैंक का, तो आंसर इज धनलक्ष्मी बैंक। तो आरबीआई ने जो है इन्हें अपॉइंट किया है धनलक्ष्मी बैंक के पार्ट टाइम चेयरमैन पद के लिए। धनलक्ष्मी बैंक की स्थापना हुई थी फोर्टीन्थ नवंबर 1927 को। हेडक्वार्टर इसका जो है थ्रिसुर में है और सीईओ एमडी कौन है? जे एफ शिवन। तो शिवान जो है, अ, सीईओ और एमडी हैं। Next question, who has been appointed as a new MD and CEO of South Indian Bank? तो साउथ इंडियन बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Right answer P R Seshadri जो है साउथ इंडियन बैंक के एमडी सीईओ अपॉइंट हुए हैं। इन्होंने सक्सीड किसे किया है? मुरली रामकृष्णन को। साउथ इंडियन बैंक की स्थापना हुई थी 1929 में, हेडक्वार्टर है थ्रिसुर केरला में। चेयरमैन है सलीम गंगाधरन, एमडी सीईओ बन गए हैं पी आर शेषाद्री। और इसकी टैगलाइन क्या है? Experience next generation banking. Next question देखिए, Katalin Kariko and Drew Weissman has been awarded the Physiology Nobel Prize 2023 for which discovery? तो नोबेल प्राइज़ की शुरुआत हो गई है। अभी देखिए फिजियोलॉजी या इसको मेडिसिन भी बोल सकते हैं, तो मेडिसिन के फील्ड में और फिजिक्स के फील्ड में दो नोबेल प्राइज़ के अनाउंसमेंट हो गई है जिनको हम अभी कवर करेंगे। तो सबसे पहले बात करें फिजियोलॉजी में देखिए किसे मिला है, तो इनके नाम ज़रूर याद रखेंगे, Katalin Kariko and Drew Weissman. अब किस डिस्कवरी के लिए उन्हें, अ, जो है नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया, तो उनकी डिस्कवरी क्या थी? For developing effective M R N A vaccines against COVID nineteen. तो कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट जो उन्होंने M R N A vaccines develop की थी उसके लिए उनको मेडिसिन में 2023 के नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया है। तो ये हैं फ्रेंड्स दोनों, इनका नाम ज़रूर याद रखेंगे। और नोबेल प्राइज़ से तो फ्रेंड्स एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। अगर लास्ट ईयर की बात करें, यानी अगर हम 2022 की बात करें, तो मेडिसिन में जो नोबेल प्राइज़ मिला था वो लास्ट ईयर किसे मिला था? स्वीडन, स्वीडिश, अ, जो है वैज्ञानिक थे स्वांतो पावो, इन्हें दिया गया था।
अब फिज़िक्स की बात कर लेते हैं, चलिए साथ ही साथ में। तो अगर नोबेल प्राइज़ फिज़िक्स की बात करें तो तीन साइंटिस्ट को फिज़िक्स में नोबेल प्राइज़ मिला है। देखिए नाम है Pierre Agostini, Frank Krause, Anne L L'Huillier। तो इन तीनों के नाम याद रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछ सकते हैं। और इन्हें क्यों मिला है अगर बात करें तो इनके किस एक्सपेरिमेंट के लिए मिला है, for experimental method that generate attosecond pulses of light for the study of electron dynamics in matter. प्रयोगात्मक तरीके के लिए जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश के एटोसेकेंड पल्स उत्पन्न करती हैं। तो ये थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट इनका था और इस एक्सपेरिमेंट के लिए इन तीनों को मिला है फिजिक्स में नोबेल प्राइज़। तो और भी नोबेल प्राइज़ जैसे जैसे अनाउंस होते जाएंगे हम उनके बारे में डिस्कस करते चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, what is the name of mascot for the ICC cricket world cup 2023? ICC cricket विश्व कप 2023 के शुभंकर का नाम क्या है? तो इस बार दो मैस्कॉट हैं, एक का नाम रखा गया है ब्लेज एंड दूसरा नाम है टोंक। तो ब्लेज एंड टोंक ये आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के मैस्कॉट हैं। ब्लेज जो है ये फीमेल मैस्कॉट है, है ना, तो ब्लेज याद रखेंगे। और जो टोंक है ये मेल मैस्कॉट है, इतना ध्यान रख लीजिएगा। आईसीसी की बात करते हैं, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। हेडक्वार्टर है दुबई में, चेयरमैन है ग्रेग बार्कले, डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा, सीईओ हैं जियोफ एलार्डिस, जनरल मैनेजर हैं वसीम खान और मेंबर्स कितने हैं 108। Next question, India has won a gold medal in men's squash team event after beating which country at the Asian Games 2023? तो अभी एशियाई खेल में भारत ने किस देश को हराकर पुरुषों की स्क्वैश टीम स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? तो एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है देखिए एग्जाम में कि मेंस की जो स्क्वैश टीम है उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो एशियन गेम्स में जीता है उन्होंने गोल्ड मेडल और इन्होंने किस टीम को हराया है? पाकिस्तान को। तो पाकिस्तान टीम को हराकर इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। ये स्क्वैश में इंडिया का दूसरी बार गोल्ड मेडल है। इससे पहले जो था मेंस की टीम ने 2014 में जो कि एशियन गेम्स हुए थे उसमें गोल्ड मेडल जीता था। Next question, India's Murali Sreeshankar has won the silver medal in the men's long jump event at the Hangzhou Asian Games with the best jump of how many metres? तो कितनी लंबी इन्होंने छलांग लगाई थी, कितनी लंबी की इन, इनकी कूद थी जिससे उन्होंने एशियन गेम्स में कौन सा मेडल जीता? तो याद रखेंगे इन्होंने जीता है सिल्वर मेडल। और कितना लंबा डिस्टेंस था इनकी छलांग का? 8.22 मीटर। तो पूछ सकते हैं वैसे एग्जाम में, लेकिन एग्जाम में मेडल ज़्यादातर पूछ लेते हैं, तो आप याद रखेंगे इन्होंने जीता है इसमें सिल्वर मेडल।
इसी इवेंट में अगर हम बात करें तो चाइना के वांग जियान ने जो है इसमें सिल्व गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। और मुरली रामाकृष्णन की देखिए 8.22 नहीं थी, सॉरी 8.19 मीटर थी, ठीक है, क्योंकि 8.22 मीटर तो किसकी थी, चाइना के वांग जियान की। और मुरली श्रीशंकर की जो बेस्ट जंप कितने मीटर की रही थी, 8.19 मीटर्स की। Next question, the women's team of Sanjana Bathula, Karthika Jagadeeswaran, Hiral Sadhu and Aarti Kasturi Raj have won the bronze medal in which sport event at the Asian Games 2023। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को 1, 2, 3 एंड 4 नाम दिखे हैं। तो ये वुमेंस टीम, वुमेंस टीम में थी ये, और बताना है कि किस स्पोर्ट इवेंट में जो है इन्होंने, जो वुमेंस की टीम है, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो ब्रॉन्ज मेडल जो है फ्रेंड्स इन्होंने जीता है रोलर स्केटिंग में, ठीक है। तो याद रखिएगा रोलर स्केटिंग में कौन सा मेडल जीता, इस तरह से भी एग्जाम में पूछ सकते हैं, ब्रॉन्ज मेडल। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आज के हमारे सभी current affairs के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, who is the writer of novel the white tiger. कुछ ऐसे नोवेल होते हैं देखिए जो बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, तो एग्जाम में क्या होता है ना, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। जैसे बात करें the white tiger जो नोवेल है किसने लिखा है, तो ये नोवेल के ऑथर कौन है, अरविंद अडिगा, ठीक है। और इसे पब्लिश कब किया गया था, 2008 में। और इन्होंने फोर्टीथ मैन बुकर प्राइज़ भी जीता था इसी ईयर में, ठीक है। किसने जीता था, अरविंद अडिगा ने, जो कि इसके ऑथर हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the book experiment with truth is based on whose life. तो बुक का नाम है एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, ये किसके जीवन पर आधारित है। तो आप सभी इस बुक के बारे में ज़रूर जानते होंगे, ये गांधी जी की जो है ऑटोबायोग्राफी है और इसमें गांधी जी की जो पूरी लाइफ है उसको कवर किया है, उनके बचपन से लेके 1921 तक कैसी उनकी लाइफ रही, ये सब के बारे में इस बुक में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the author of the book we are displaced. तो वी आर डिस्प्लेस्ड इस बुक के ऑथर कौन हैं, तो very famous author Malala Yousafzai. Malala Yousafzai कौन थी ये, कौन है ये, तो ये पाकिस्तानी एक्टिविस्ट हैं। और फ्रेंड्स ये यंगेस्ट नोबेल प्राइज़ विनर भी रही हैं। इनको नोबेल प्राइज़ मिला था at the age of 17, 17 वर्ष की आयु में इनको नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया था।
Next question, who among the following is the writer of the novel the room on the roof? तो देखिए नोवेल का नाम है the room on the roof, इसके भी ऑथर बहुत फेमस हैं, तो राइट आंसर है रस्किन बॉन्ड। तो रस्किन बॉन्ड ने जो है ये नोवेल लिखा है। नेक्स्ट देखिए, dash is the biography of Sachin Tendulkar. चार यहाँ पे आपको बुक्स के नाम दिए, इनमें से सचिन तेंदुलकर की बायोग्राफी यानी जीवनी कौन सी है? तो इनकी बायोग्राफी का टाइटल है प्लेइंग इट माई वे। ठीक है, याद रखिएगा, important question. So friends complete हो गए हैं यहाँ पे हमारे सभी क्वेश्चंस। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं रिवीजन, जो हमने लास्ट डे current affairs को किया था उनके सभी क्वेश्चंस को हम लोग आज रिवाइज कर लेते हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, which country has recently unveiled its first domestically made submarine, और सबमरीन का नाम क्या है? हाइकून। तो इस सबमरीन का अनावरण किस कंट्री ने किया है? ताइवान ने। Next question, India secured which rank in global innovation index 2023? तो फ्रेंड्स भारत को इसमें कौन सी रैंक मिली है? 40। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंडिया को 40 रैंक मिली है और इसमें टॉप किसने किया है? तो इसमें नंबर 1 पे है Switzerland. Next question, south south knowledge sharing series conference ये किसने ऑर्गेनाइज़ किया? तो इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किसने किया है फ्रेंड्स? तो राइट आंसर यहाँ पे मार्क करेंगे वर्ल्ड बैंक ने। अगला क्वेश्चन देखिए, union home minister Amit Shah chaired the thirty first meeting of the northern zonal council held in which city? Amit Shah ने किस शहर में आयोजित उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की 31वीं बैठक की अध्यक्षता किस शहर में की? तो इसकी अध्यक्षता कहाँ की गई है? अमृतसर में। Next question, prime minister Modi ji ने जो है Akashvani Dahod FM relay station project की आधारशिला किस राज्य में रखी? तो इसकी आधारशिला रखी गई है गुजरात स्टेट में। नेक्स्ट देखिए, किस बैंक ने जो है मनीष जैन को होलसेल बैंकिंग का हेड अपॉइंट किया है? तो विच बैंक? तो right answer is Yes Bank. Next देखिए, who has been appointed as a new chairman of the media research users council India? Media research users council India के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? आंसर शैलेश गुप्ता। नेक्स्ट देखिए, 2023 राम शास्त्र रामानुजन प्राइज़ ये किसे मिला है? तो ये प्राइज़ मिला है रुइजियांग जांग को। नेक्स्ट है, इंडिया की रोशिबिना देवी नरोम ने महिलाओं की 60 केजी किलोग्राम वर्ग में कौन सा मेडल जीता? Silver medal. बात करें she is related to which sport, तो कौन से स्पोर्ट से इनका संबंध है? Answer is wushu.
सो फ्रेंड्स, कंप्लीट हो गए हैं हमारे यहाँ क्वेश्चंस। लास्ट वीडियो में हमने आपसे टेस्ट का जो क्वेश्चन पूछा था उसमें पहला क्वेश्चन था कि जो बोनालू है ये कहाँ मनाते हैं, तो बोनालू फेस्टिवल या बाथुकम्मा ये सेलिब्रेट किया जाता है तेलंगाना में। और दूसरे क्वेश्चन में कुछ ऑप्शंस में एक मिस्टेक थी देखिए, जिसमें से हमें सही करके बताना था, तो उसके सही ये सभी आंसर है। मधुबनी पेंटिंग का संबंध बिहार से है, पहाड़ पेंटिंग का संबंध राजस्थान से है, पट्टा चित्र का संबंध उड़ीसा से है, एंड थंजावुर आर्ट का संबंध तमिलनाडु से है। So friend, thank you so much. आप इसी तरह से जो हम टेस्ट में क्वेश्चन पूछते हैं आप उनके अच्छे से आंसर ज़रूर किया करें। आज का हमारा कमेंट है Pallavi Kumari, thank you, thank you so much. अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो देखिए फिर आज का क्या क्वेश्चन है टेस्ट का। तो पहला क्वेश्चन है who is the writer of Becoming. ये भी बहुत फेमस देखिए जो है बुक या नोवेल कह लीजिए, इसके ऑथर का नाम बताइएगा। और दूसरा क्वेश्चन है who is the author of the book India Shastra reflections on the nation in our time. तो ये जो बुक है इसके ऑथर कौन हैं? तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ फ्रेंड daily current affairs का सेशन यहाँ कंप्लीट होता है। अगर आप हमारे चैनल को कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप हमें अपने दिल से कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। Thank you so much for watching this video.